नमो नमहा बज्यो यदी हम वैदिक संस्कृत आधुनिक संस्कृत यदी हम संस्कृत की कहीं बात करते हैं तो उसमें हम सबसे पहले यदी हम किसी के चरित्र की बात करते हैं तो चरित्र हम हमेशा किसी को उधारन देते हैं बच्चो तो चरित्र में हम किसका उधारन देते हैं भगवान स्री राम के चरित्र का हम उधारन देते हैं पुरुषों में जो उत्तम हैं ऐसे पुरुष उत्तम भगवान स्री राम का हम उधारण देते हैं तो बच्चु भगवान स्री राम के चरित्र का हमें अनुकरण करना है भगवान स्री राम के चरित्र का अनुकरण हमें कैसे करना है सबसे पहले हम भगवान स्री राम का जो चरित्र बरणित है बह ग्रंथ है आदी कभी बालमी की द्वारा बिरचित है रामायन महाकाप्य उसको हम रामायन महाकाप्य भी कहते हैं बच्चो रामचरित मानस जो है बह स्री तुलसी दास जी ने लिखा है लेकिन सबसे पहला ग्रंथ जो है महाकाप्य है बह स्री बालमी की जी के द्वारा लिखित रामायन महाकाप्य है तो बच्चो रामायन महाकाप्य से लिया हुआ पाठ एक अंस पाठ्यांस जो है हम आज पढ़ेंगे बच्चो वै नवम कक्षा का दस महापाठ हा जटायो हो शौरियम यह पाठ हम पढ़ेंगे प्रस्ततोयम पाठ्यांसह महार्शी बालमी की बिरचितम रामायनम इत्यस्य ग्रंथस्य अरन्य कांडात समुद्र तोस्ती प्रस्ततोयम कारत है यह जो प्रस्तत पाठ है यह पाठ का अंस महार्शी बालमी की के द्वारा लिखा गया ग्रंथ रामायन ग्रंथ इत्यस्य ग्रंथस्य इस ग्रंथ के अरन्य कांडात अरन्य कांड से समुद्र तोस्ती लिया गया है अत्र अत्र मतलब यहां जटायू रावन योहो युद्धस्य वर्णनम अस्ती यहां पर अत्र मतलब यहां जटायू और रावन के पीच में जो युद्ध हुआ है उसका वर्णन यहां पर किया गया है पक्षी राज जटाई हूँ पंच बटी कानने पक्षी राज कहा रहत है पक्षियों के राजा कौन जटाई हूँ पंच बटी कानने कानने मतलब पंच बटी में विलपत्नियाह जो बिलाप करती हैं कौन सीतायाह करुण करंदनम सुरत्वा तत्रगच्छती पंच बटी में जो बिलाप कर रही है सीता उनके करुण करंदन को सुनकर वह वहाँ पर आजाते कौन आजाते हैं पक्छी राज जटाई हूँ सह सीता पहरणे निरतं तस्मात निंद कर्मणाह नी ब्रत्यर्थं प्रभूधेयती सीता पहरणे सीता के हरण के निरतं सीता का हरण करने का प्रियास कर रहा है प्रियास क्या सीता का हरण करता है निरतं तस्मात निंद कर्मणा उस जो निंदनी कर्म कर रहा है सीता के अपहरण का निब्रत्यर्थं प्रभूधेयती परंच अपरिवर्थ तितमस्ती अपरिवर्थ बुद्धी वाला रावण जिसके अपार बुद्धी है ऐसा रावण जब सीता को बलाद ले जाता है या सीता का अपरहन करता है तब पक्छी राज तुंडेन का साब्धिकर्थ होता है चौँच के द्वारा पादा भ्यान चा पंजों से प्रहाराती प्रहाराती के मतलब प्रहार करते हैं स्वनखई ही अपने नाखूनों से रावनस गात्रानी विदार यती अपने नाखूनों से अपनी चौच से रावन को घाव कर दिये हैं स्वनखई ही नाखुनों से रावनस गात्राणी विदार यती रावन के सरीर को सरीर में घाव कर देतें एवंच वहु विधाक्रमेन बहुत प्रकार से आक्रमन करके रावनाहा भगन धनवाहा रावन भगन धनवाहा मतलब तूटे धनुस बाला रावन कैसे हो जाता है जो उसके धनुस रहता है वह तूट जाता हत्सारती ही मरे हुए घोड़ों बाला सारती भीन जिसका रत है हत सारती हतास्वाह ब्रणी बोलते हैं जिसके रत के घोड़े बिना रत वाला वो बिना घोड़े वाला हतस्वाह जन्हें अस्वों को मार दिया गए हो ब्रणी घाबों वाला ब्रणी का साब्दिकर्थ है घाबों वाला विरतहस्चा बिनारत का हो जाता है बीवसर्ग पूर्वक बीवसर्ग लगा है विरतहस्चा बिनारत वाला संजाता हो जाता है खगादी पस्य कारत होता है खग मतलब पक्छी पक्छियों के राजा उन्हें पक्छी राज कहा है किसको जटायू को पुनहा पुनहा अतिसाई प्रहारई बहबार बार अत्धिक प्रहारों से ब्रणी घावों वाला हो जाता है कौन रावण किसके प्रहार से जटायू के चोंच के प्रहार से नकों के प्रहार से रावण ब्रणी घावों वाला हो जाता है महावली रावडाहा मूर्चितो भवती महावली रावड मूर्चित हो जाता है बच्चो अब हम इश्लोक को पद को देखेंगे सातदा करुणा बाचो बिलपंती सुदुखिता बनस्पती गतम गृद्धम ददर्शायत लोचेना बड़ा सुन्दर इश्लोक है सातदा सा मतलब वहे कौन सीता तब वहे सीता करुणों बाचा करुणा मई बाणी में बिलपंती बिलाप करती हुई सुदुखिता अथ्यंत दुखी हो रही है बनस्पती गतम बनस्पती मतलब ब्रक्ष ब्रक्ष पर बैठे हुए कौन गृद्धम गीध गिध ददर्शा यत लोचना बै देख ददर्श मतलब देखना बड़ी बड़ी आँखों बाली सीता को गृद्ध ने देखा बचो इसका भावारत है तब अत्यंत दुखी करुणा मई बाणी से बिलाब करती हुई बड़ी बड़ी आँखों बाली उसने किसने सीतानी ब्रक्ष पर बैठे हुए गिध को देखा अग्रिम इश्लोग जटायो पस्य मामारिया ह्रिय माना मना थबत अनेन राक्ष सेंद्रेना करुणं पाप कर्मना बड़ा संदर इश्लोग है जटायो पस्य मामारिया सीता बोलती है हे आदर्णी जटायो रिय माना मना थबत अपर्ण की जाती हुई अनात के समान अनेन राक्ष सेंद्रेना अनेन मतलो इसके द्वारा किसके द्वारा रावन के द्वारा राक्ष सेंद्रेना राक्षस राज के द्वारा राक्षसों के राजा रावन के द्वारा करुणं पाप कर्मना करुणं मतलो दुखी को पाप कर्मना ये जो पाप कर्म कर रहा है रावन तो बोलते हैं इसका भावारत है जटायो पस्त मामारिया है आदर्णी जटायू इस पाप कर्म करने बाले राक्ष सराज रावन के द्वारा अनात के समान अपरन की जाती हुई मुझ दुखी को देखो सीता बड़े करुण विलाप कर रही है जटायू से करे तम सब्द मब सुप्तस्तु जटायूस्च सुस्त्रवा निरीक्च रावनम छिप्रम वैदेहीं चददर्ष तम सब्द मब सुप्तस्तु सोय हुय कौन जटायू रत सुस्रवा सुनू अरे जटायू सुनू निरीक्च देखकर रावणम छिप्रम सीग्र ही वैदेहीं सीता को चप ददर्श देखा जटायू जो की सोय हुए थे उन्होंने जैसे ही हे आदर्णिय जटायू पिछले इसलोक में उन्होंने बोला है आदरनी जटाईू मुझे देखो मैं अनात हूँ तब यह कहते हैं सोय हुए जटाईू पाणी को सुना बढ़ा क्या सुना छिप्रम सीक्र ही वैदेई सीता को ददर्श मतलब उन्होंने देखा सहा मतलब वह है क्या इसका हिंदी में भ सीक्र ही सीता को देखा अग्र मिशलोक में बताते हैं ततहा परवत स्रिंगा भस्तीक्षन तुंडः खगुत्तमहा बनस्पती गतहा स्रीमान व्याजहार सुभाम गिरीम बढ़ा सुन्दर रहे ततहा परवत स्रिंगा भस्तीक्षन तुंडः परवत उसके बाद तता के सिखर के समान सोभा वाले जिस तरह परवत की सोभा होती उसी तरह जो विसाल परवत उसी तरह विशाल का है पक्छी राज बोलते हैं यहां विशेशन है परवत के सिखर के समान सोभा वाले पैनी चौच वाले कौन खगोत्तमा पक्षी राज बनस्पती गतह स्रीमान ब्याजहार बनस्पती गतह मतला ब्रक्षपर इस्थित स्रीमान ब्याजहार सुभासे युप्ठ सुभांगिरम बाणी को इसका भावारत है बच्चो इसके पस्चात ब्रक्षपर इस्थित परवत के सिखर के समान सुभा वाले तीक्षनकार पैनी चौँच वाले जिनकी पैनी चौँच है कौन ग्रद पैनी चौँच वाले ग्रद सुभासे युप्ठ पक्षियों में स्रेष्ट पक्षियों के जो राजा है पक्षियों में जो स्रिष्ट पक्षिय है सुन्दर वाणी में कहा देखिए पक्षि राज ने क्या कहा अग्रिमिश लोग बड़ा ही सुन्दर पद्ध है निबर्तय मतीम नीचाम परदाराभी मर्शनात नातत समाचरिद्धीरो यत परोश बिगरहये बड़ा सुन निबर्तय रोको मना करो निबर्तय मतीम नीचाम नीच बुद्धी को कौन नीच बुद्धी राबन परदाराभी मर्शनात कारते पराइस्त्री के स्पर्श से नातत समाचरे धीरो नातत समाचरे मतला आचरन करने बाले धीरो मतला बुद्धीमान यत परोश यत परोश मतल अब दूसरे लोग परश इसकी बिगर हैत निंदा करें दूसरे लोग इसकी निंदा करें इसका बड़ा ही सुन्दर भावार्थ है इस पर्स नीच बुद्धी को पराईस्त्री के इस पर्स से रोका बुद्धी मान मनुस को बह आच्रण नहीं करना चाहिए जिससे इसकी ब्रद्धो हम तम युवा धनवी सरथा कबची शरी ना चाप्यादाय वैदेही में गमिश यशी बड़ा सुन्दर इस लोग ब्रद्धो हम तुम युवा बोलते मैं ब्रद्ध हूँ जटायू कहता है मैं ब्रद्ध हूँ तुम युवा तुम मतलब तुम युवा धनवी धनुर्धर हो सरता रत के साथ हो कबची कबच धारन किये हुए सरी बाणी बाण को लिये हुए ना चाप प्यादाए लेकर ना चाप प्यादाए मतला लेकर कुसली वैदेही में गमिस्यसी पक्ची राज कहते हैं मेरे जीते जी तुम भले ही धनुर्धर हो भले ही तुम रतार उड़ हो भले ही कबच धारन किये हुए बाण को भले ही लियो लेकिन मेरे जीते जी तुम सीता को नहीं ले जा सकते बड़ा सुन्दर ही भावर हे रावन मैं जटाईू बूडा हूँ और तुम तो धनुरधर हो रत के साथ हो कबच धरन किये हुए हो बाण को लिये हुए हो और जबान हो फिर भी मेरे जीवित रहते तुम सीता को लेकर सकुसल नहीं जा सकते ऐसा सुन्दर मारमिक चित्रण आदि कभी बालमिकी ने शलोक में किया है किसकिंदाकरंड के शलोक में अग्रिम शलोक है तस तीचन नखाब भ्याम तु चरणाब भ्याम महाबला चकार गात्रे ब्रणान पतग सत्त महाब बोलते हैं तस तीचन नखाब भ्याम तीचन नाखूनां वाले कौन पक्छीराज तुचरना भ्याम महावला महान बलसाली चकार कर दिया महा उसको तीक्ष्न नाखूनों से हमला कर रहे हैं उसको चोट पहुचा रहे हैं चकार कर दिया बहुदा बहुत से गात्रे मतलब सरीर पर ब्रणान ब्रणान का अर्थ है घाव घावों को पतग सत्तमा पक्षियों में स्रेष्ट जटायू ने रावन को सरीर में घाव कर दिये हैं नाखूनों से पंजों से पक्षी राज ने उनके सरीर में रावन के सरीर में घाव कर दिये हैं बच्चो इसका हिंदी भावारत है महान बलसाली पक्षियों में स्रेश्ट कौन जटायूने तीच्ण पैने नाखूनावाले पंजों से उस रावन के सरीर पर बहुत से घावों को कर दिया है अग्रमिश्लोग तोश ससरम चापम मुक्ता मनी विभूशितम चरणाभ्यान महातेजा भभज्यास महद बनुहूं बोलते हैं तोश ससरम बानों से युक्त चापम धनुस को मुक्ता मनी विभूशितम मोतियों और मनियों से जो सुसजित है चरणाभ्यान पंजों से महातेजा महान तेजस्वी भभज्यास तोड़ दिया महत धनु उसके धनुस को बड़ी चौँच बाले जटायू ने अपनी चौँच से अपने नाखूनों से उसके धनुस को तोड़ दिया बड़ा ही सुन्दर भावारत है महान तेजस्पी बड़ी चौँच बाले जटाईू ने अपने पंजों से इसके मोतियों और मणियों से सुसजित बाणों से युक्त धनुस को तोड़ दिया साभग्न धन्वा विरतो हतास्वो हतसारत ही तलना भी जगानाशू जटायू क्रोद मूर्चित हा बड़ा ही सुन्दर पद्ध है वच्चो साभग्न धन्वा उसके चौँच के प्रहार से उसका धनुस तूट जाता है रावण का विरतो रत्स के बहीन हो जाता है विरतो बिना रत्के रत्से बहीन हो जाता है हतास्वो मारे गए घोड़ों बाला हत अश्वहा हत का मतलब मारना अश्वहा मतलब गोड़ों जिसने मारे गए घोड़ों बाला हत सारती मारे गए सारती बाला जिसके सारती भी मर गए तलना भिजगानासू तलबार की मूठ शेद तलबार की जो मूठ होती है उससे मार डाला सिग्र ही जटायू जटायू को क्रोध मूर्चिता क्रोध से ब्याकुल बड़ा ही सुन्दर इश्लोग है इसका ही हम हिंदी भावार्त देखेंगे बच्चो बताते हैं उस तूटे हुए धनुस बाले रत से बिहीन मारे गए घोडों बाले मारे गए सारती बाले क्रोध से ब्याकुल रावण ने सिग्र ही तलवार की मूठ शे जटायू को मार डाला अक्रिम इश्लोख है जटायू हु तम अतिक्रम्या आक्रमन करके तुंडे नास खगाधी पहा चौँच से खगाधी पहा मतला पक्छियों के राजा जटायू बाम बाहुं दस तदा ब्यापा बाम बाहुं दस तदा ब्यापा हर दरिंद महां पोलते हैं उखाड दिया बाम बाहुं तदा ब्यापा हर दरिंद महां सत्रूओं को नश्ट करने बाले बड़ा ही सुन्दर इश्लोख है इसका हिंदी भावार थे बच्चों सत्रूओं को नश्ट करने बाले पक्छियों के राजा जटायू ने तब अपनी चौँच से उस पर आक्रमन करके इसकी बाई और से दसों बोजाओं को उखाड दिया अंतिम इश्लोग बड़ा ही सुन्दर इश्लोग अचों इस पाठ को पढ़ने से हमें यह सिक्छा मिंती है कि हमने महर्शी बालिमी के द्वारा रचित महा कब गरंथ को रामायन को हमने जटायू और रावन के मद्ध जो हुए युद्ध को हमने सुना किस तरह से सीता ने बिलाब किया और जटायू का और रावन का किस तरह से संघर्ष हुआ युद्ध हुआ और अन जटायू ने अपने शावरिशे अपने प्राक्रम से सीता की रक्षा करने की पून कोसिस की भले ही उसके प्रान नियुच्छाबर हो गए लेकिन कभी भी बह अपने कर्तब से विमुख नहीं हुआ तो बच्चों हम अपने जीवन में भी यही बात उतारेंगे हमें कभी भी अपने कर्तब से विमुख नहीं होना अस्तू नमोनमहा धन बादः